पहला प्रस्न है नवीन और नवी करण उर्जा मंत्राले ने देश के किस प्रसिद्ध मंदीर के सोलराजेशन के लिए एक योजना सुरू किया है, आपको ये बताना है और ये सुरू किया गया है जो आपका ओरिसा में को नार्क सुर्य मंदीर पढ़ता है उसके लिए, पात्र भारक का मंदिर है जो सुर्य मंदिर है कहां पर अपसे फेमस उड़ीचा में उड़ीचा के सीम कौन है आपके नभीन पतनायक अगर बात करू राज जपाल कौन है तो कौन है वहां के गनेसी लाल और कैपिटल क्या है तो वह आपका भूनेश्वर अगला प्रस्था हम important question है और ये जो देदी वेकल सर्वी सुरू किया गया है जिस राज में प्रेगनेंट ओमिन के लिए वो बिलकुल मुफ्त है बिलकुल मुफ्त है और ये चालू किया गया है आपका मध्य पर्देश में मध्य पर्देश के सीम कौन है सीवरा सिंग चोहान अगर वहां के राज जी टंडन है और कैपिटल के है तो वो है आपका भोपाल तो याद रखिएगा अगर एक्जाम में कभी पूछ दे ग्रामिन अजी का मिसन के तहट जो दीदी वेकल सर्वी सुरू किया गया है प्रेगनेंट महिलाओं के लिए वो किस राज में सुरू किया गया है तो मध्य परदेश में अगला प्रस हमारे सामने हैं बाबा राम देव बहुत बड़े पॉलिटिसियान है बाबा तो नाम का लगता है इनके आगे बाबा राम देव के पतन जली ने सौदेशी वस्तूओं और देश के निर्मित वस्तूओं की आपूर्ति करने के लिए कौन सा e-commerce प अचानक से बोली जो है वो पूरी तरह से चेंज हो गया है अब देख ले ना पूरे परमाण के साथ वीडियो पड़ा हुआ है ठीक है ना अब यहाँ पर कोई पॉलिटिक्स की बात नहीं है ठीक है लेकिन इन्होंने क्या किया है अभी एक नया online e-commerce platform लांच किया है जहां स यह अपना business को बढ़ावा दे सकेंगे क्या नाम है order me यह इनका e-commerce company का नाम है ठीक है यहां से अपना समान बेचेंगे और नाम दिया है क्या सौदेशी वस्तू ठीक है देश का वस्तू को बेचेंगे चलिए अगला प्रस हमारे सामने है किस संस्तान ने alzheimer रोग से संदित स्मृति हानी या अल्पकाल नुकसान को कम करने के लिए नए तरीके खो जाएं किस संस्तान ने खो जाए तो IIT गोहाटी ने option number आपका C अगला प्रस हमारे सामने है rating agency जो है आपका ICRA के अनुसार उनके according भारतिय अर्थ वस्ता को वित्तिवर्स 21 में कितने परतिस्तत तक अनुबंद करने की संभावना है तो 5 परतिस्तत तक जो पहले अनुमाल लगाया गया था वो लगाया गया था 1-2% तक लेकिन इसको बढ़ा कर कर दिया गया है अभी 5% ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है बिस्व बैंक के मुख अर्थ सास्त्री और उपाध्यक्च के रूप में किसे नामित किया है बहुत important question है वर्ल्ड बैंक का chief economist and vice president किसे नुक्तिया गया है तो उनका नाम है आपका कार्मेन राइनहार्ट option number आपका D अगर विस्व बैंक की बात की जाए तो विस्व बैंक का अध्यक्च कौन है अभी तो आप बोलेंगे डेविड मालापास वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट और वर्ल्ड बैंक का गठन कब हुआ था अगर मैं आपसे पूछू गठन कब ह हुआ था इस बैंक का तो आप बोलेंगे जुलाई 1944 में और हेट क्वार्टर कहां पर है मुख्याले विस्व बैंक का तो आप बोलेंगे वांसिंटन डिसी जो अमरीका में पढ़ता है वहां पर है ठीक है अगला प्रस्त हमारे सामने है आम्रे पर्देश सरकार के द्वारा MSME को पुना जीवित करने और परभावित लोगों की आजविका में सुधार करने के लिए एक योजना सुरू की उसका नाम क्या है आपको ये बताना है और उसको नाम दिया गया है रिलाउंच अप्सन नंबर आपका D ठीक है और एक बात इस योजना के तहतना 1110 करोड रु रुपए निवियस करेगी आंदर परदेश सरकार तो 1110 करोड रुपए ठीक है ये आप याद रखिएगा कितना 1110 करोड रुपए ताकि MSME माइक्रो स्मॉल एंड मिडियम इंटरप्राइस जो सेक्टर है उसको दुबारा से उठाया जा सके अगर बात करूं आमर परदेश ये जगन मोहन रेड़ी ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है परदान मंत्री वे वंदना योजना इस योजना के तहत आपको पता है जितने भी सिनियर सिटीजन है वरिष्ट नागरिक है उनको पेंसन दिया जाता है L.I.C. के द्वारा अगर कुछ पैसा वगरा वहाँ पर जमा करते हैं इस योजना के तहत तो उनको क्या पेंसन के रूप में दिया जाएगा कुछ पैसा ताकि बुढ़ापे में उनका सहारा हो पाए लेकिन क्वेस्टन बोल रहा है न ये जो योजना है इसको तीन साल के लिए और बढ़ा दिया गया कितने साल के लिए यहाँ पर को और बढ़ा दिया गया है तो आपके घर में जो भी सिनियर सिटीजन है उनको इनके बारे में जनकारी दीजिएगा अच्छा रिटन भी मिलेगा 7.4% का आपको रिटन दिया जाएगा जो आपको बैंक भी नहीं दे रहा है ठीक है न अगला प्रसमारे सामने हैं किस राज सरकार ने अपने छेत्रों को लाल और गैर लाल छेत्रों में एरिया में विभाजीत किया है किस राजने आप सभी को पता है अभी COVID-19 पैंडमी यानि क्रोना वाइरस महामारी के वज़े से पहले तीन एरिया में बाटा गया था आप सभी को पता है लाल, रेड, ग्रीन और लेकिन बाब में इसको पांच भाग में बाटा गया, सिंटरल के द्वारा, लेकिन अभी महरास्ट सरकार ने बोला है कि अभी उनके एरिया को दो भागों में बाटा जाएगा लाल और गैर-लाल में ठीक है याद रखिएगा क्योंकि महराष्ट में तो अभी केसे बहुत जादा है महराष्ट के साथ साथ गुजरात को भी नहीं भूलना चाहे क्योंकि अभी देखो मैं बराबर बोलता हूँ अगर केस बढ़ रहा है अगर टेस्टिंग जादा होगी तो केस बढ़ेगा ठीक ह क्योंकि ऐसा भीमारी है कि आप इसको रोक नहीं सकते हैं ठीक है कुछ पल के लॉक्डाउन करकर आप इस भीमारी पर क्या बोल सकते हूँ बिजये पास सकते हैं लेकिन लॉक्डाउन खूलेगा बिजनेस खूलेगा तो भीमारी बढ़ेगा लेकिन कम से कम हर एक सरकार को य सिखी में एक भी केस statistical इतने दिनों से अभी सिखी में केस आ गया घवाः अजवा में केस आ गया तिर्पूरा फ ٹरित्फरी अज़ा तिर्पूरा में केस आ गया केस तो आएगा क्यों कि भीमारी ही फहलोग मरें कम तो महरास्ण में लोग मर रहे हैं और उससे भी ज़्यादा मरने का परतिसत जो सबसे ज़्यादा है वो गुजरात में हैं गुजरात में कंडिसन बहुत क्रिटिकल है यहां पर तो सुप्रीम कोट जो हाई कोटे वहां का वो तक फटकार लगा रहा है कि आपका वेवस्तास बिल्कुल सही नहीं है व मेडिया में आपको यह दिखने को नहीं मिलेगा लेकिन जब आप ऑफिसियल साइट पर जाएंगे ना गुजरात हाई कोट का तो वहां पर आप सबी देख पाएंगे लेकिन पता नहीं मेडिया क्यों नहीं दिखा रही है समझ में नहीं आ रहा है और गैरलाल जोन में जपाल कौन है तो भगस सिंग खोसियारी अगला प्रसमारे सामने निमलिखित विस के नेताओं में से कौन कोविड-19 के खिलाप अपनी प्रतिरक्षा बढ़ाने के लिए क्या कर रहा है हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन ले रहा है और ये डोनल्ड ट्रम्प ने खुलासा किय है कि ये अब ले रहे हैं ठीक है अपने इम्मिन सिस्टम को बढ़ाने के लिए अगला प्रसमारे सामने बेनी गेटिज ने किस राष्ट के वेकल्पिक पढ़ान मंत्री के रूप में सपत लिए यहाँ पर एक्च्वल में क्वेस्टन क्या बोल रहा है अच्छे से समझ ले हैं तो ये दुबारा से समाल सकते हैं उनके जगब पर तो पहला प्रस्ण आपका आज यहीं से निकल कर आ रहा है कि अभी भरतमान में अस्थाई रूप से इस्राइल का परधान मंत्री का नाम क्या है वहां का मुद्रा क्या है और वहां पर रासधानी ये क्या है तीन पर रहा है तीन चीड क्या रहा है ये एकप।